तो अगर मेरा नाम है सवराज आप देख रहाँ आप देख रहे हां सावराज लाइब स्थायल और आज हम बात करने वाले हैं अगर आपके थिन बाले उनके अंडर वॉस्ट बना इसन एक राइड आपको बालों के अदर अपको बालों के दर असलब प्रॉल्म रहती है कि बाद करेंगे जो आपके यह थिन भी है तो भी आपने इनके इनर बहुत बढ़ीया वॉल्यूम बना सकते हो तो वीडियो करते हैं शुरूग पहले तो आपको देखना पड़ेगा आप राइट शेंपू यूज कर रहे हो क्या आप राइट कंडिशनर यूज कर रहे हो या नहीं शेंपू अपने बालों के हिसाब से यूज करो या थिन बाल है तो थिन बालों के हिसाब से अलग अलग शेंपू आते हैं आप उनको यू करए और बॉल्यूम नहीं देता है कंदिशनर जो हैं बॉस्टिंग धए रहे हो कही तो आप कर रहे हो कही तो आपके बालों गलतायों कि रहा है नहीं बना पाऊगे तो अपने शैंपू अपने कंडिशनर अपने बालों के हिसाब से यूज करो यह बहुत जाधा आपके आएंगे आप थिक कर सकते हो विट टाइम तो आपको न्यूटेशन पर ध्देन और साथ में आपको को करना है ऑल तेल लगाना है तो जो आप पकोडे तलते हो ना जिस तेल में वह पले कि अपने ने बालों में लगा सकते हो एंगर पाणना को बालों के अंगर फिर उप्लाई करना कोई भी एपको है उसमें घ्राइब कर नहीं हो लेकिन शाए क्रचा जाए मिंगि मिन्रा ओइल करनाम आतकर सकता है अच्रड़ कर सकते हैं और इसके अंदर बहुत सारी चीजजें दों है उल्टा रिवर्स आपके कि अब ये हैर केर वाली सारी चीज़े वाल बाल ओर अब टुड़े जादाध थिक ओंग और के युद्धिन ओन बालों बनाने में थोड़ी आप होनी चालो हो जायगी तो अब हम बात करने वाले कि कैसे आप अपना जो धारवी जयसे बाल है एकटम गिरे ववे उनको आप ब मूंच पूर योग सेंवल करको कि आपके धिसंद में में अपने नहीं कर दो पहुँंद से जाल सब्सक्राइब मुम्स में जे जो करना खाते लिए ना अग Water लेकिन हेर क्रीम और हेर मूज साफ वो तब अपलाई करना होता है वो आपके बालों के अंदर एक ठिकने ऐड़ करती है आपके बालों के अजबाज जो एक लेयर बना देती है जैसे आपके बालों के अजब ज़गा थिक हो जाते हैं और साथ में सॉफ्ट भी लगते हैं बालों के अजब तक बालों के अजब दूर रखना है उतनी आपको शाइन को थोड़ा दूर रखना है मैं आपको एक नॉर्मल शाहिन चाहिए उससे जादा शाइनी चीज आपको नहीं चाहिए थोड़े मांट के लिए करना चालो कर दो और अप हैर वॉल्यूम बॉस्टि लिए युज नहीं करना तो अपिट जब यूज करो कि आपके आप यूज करोगे आपके बालों के देखने हो जाएगी लेकिन क्या होता है पतले बाल भाल है बहुत देल तक रहते तक वाल्यूम को रखना है तो उसके बाल आपको और उसी एरिया उसी पोजिशन में करो अपने बालों को एक दम लॉक कर देगी उस पोजीशन के अंदर फिर वह लेंगे भी नहीं तो अपना पोस्टाइलर यूज करो जो भी अगर आप यूज करना चाते हो तो पट जो भी आप यह सब प्रोसेस करना यह हर रोस के लिए नहीं है जब पार्टी वाडी के अंद आप एसी वाल्यूम बना सकते हो एक और चीज आपको धियान रखना है वह है अलवेज उस मैट फिनिश हैर प्रोड़क्त जो आपका लास्ट में जो एंड प्रोड़क्त होना वह हमेशा मैट फिनिश रखना हैं कि आप हैर वैक्स उसकर सकते हो यह फिर आप कोई और हैर फ प्रोड़क्त होती है तो आपके बालों के अराम सब पता चल जाएगा कि यार कितने थिन बाले आपके बाल थिन दिखेंगे आपने अच्छे से स्टाइल किया और वाल्यूम हो और वही प्रॉब्लम थोड़ी पॉमिट के साथ भी होती है फिर भी पॉमिट थोड़ा थिक रहता है लेकिन उसके अंदर भी उससे अच्छे उप्शन आपके पास हैं जैसे हैर वैक्स और हैर कले तो आप उनकी तरफ जा सकते हो मतलब अगर आपको बालों को अगर खड़ा रखना है तो आप हैर स्प्रेस्ट रभ मार सकते हो लेकिन इसको बहुत कम कॉंटिटी में अगर आप ज्यादा यूज करते हो ना तो आपके बालों के अंदर अगें वह सेप्रेशन आ जाएगी और उससे फिर से पता चल जाएगी कि यार बाल इसके थिन है तो यह सब चीज़े आप कर सकते हो अगर आपके बालों के अंदर आप तोड़ा टेक्शर एड़ करना चा है तो यह सब्सक्राइब और कोई चीज़ पर आप वीडियो चाहते हो तो मुझे जरूर देना बता नीचे कमेंट सेक्शन इसी के लिए तो है यार आज के वीडियो के लिए थैंक्स होच